केंद्रीय एजेंसियों को लेकर विपक्ष लगातार सवाल उठाता रहा है कि सीबीआई और ईडी सिर्फ विपक्ष के नेताओं पर ही कार्रवाई करती है, जबकि सत्ता पक्ष के खिलाफ उसकी जांच काफी धीमी रहती है। इन्हीं आरोपों को लेकर नौ विपक्षी नेताओं ने PM Modi को एक चिट्ठी लिखी है। खत में कमजोर होते लोकतंत्र को लेकर भी सवाल उठाए गए हैं। और क्या कुछ है इस खत में और कौन-कौन से विपक्ष के नेता इसमें हैं शामिल, देखते हैं ये रिपोर्ट। केंद्रीय एजेंसियों की जांच को लेकर उठ रहे सवालों पर विपक्ष एकजुट होता नजर आ रहा है, जो मोदी सरकार के लिए मुश्किलों में इजाफा कर सकता है। विपक्षी पार्टियों के नौ नेताओं ने PM Modi को संयुक्त पत्र लिखा है। खत में आरोप लगाया गया है कि केंद्र सरकार जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। विपक्षी नेताओं ने ईडी और सीबीआई जैसी एजेंसियों का दुरुपयोग करने की आलोचना की है। PM Modi को यह संयुक्त पत्र बीआरएस प्रमुख चंद्रशेखर राव, नेशनल कॉन्फ्रेंस प्रमुख फारूक अब्दुल्ला, mamata banerjee, एनसीपी प्रमुख Sharad pawar, उद्धव बाला साहब ठाकरे के चीफ उद्धव ठाकरे, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान, बिहार के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav और समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव ने लिखा है। खत में लिखा है कि विपक्ष के सदस्यों के खिलाफ केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग से हम लोकतंत्र से निरंकुशता में परिवर्तित हो गए हैं। खत में विपक्षी नेताओं ने दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी का मुद्दा भी उठाया। साथ ही असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्व शर्मा का भी जिक्र करते हुए कहा गया। दिलचस्प बात यह है कि bjp में शामिल होने वाले विपक्षी नेताओं के खिलाफ जांच एजेंसियां धीमी गति से चलती हैं। उदाहरण के लिए कांग्रेस के पूर्व सदस्य और असम के वर्तमान मुख्यमंत्री हिमंता बिस्व शर्मा की सीबीआई और ईडी ने 2014 और 15 में शारदा चिटफंड घोटाले की जांच की थी। हालांकि उनके bjp में शामिल होने के बाद मामला आगे नहीं बढ़ा। इसी तरह पूर्व टीएमसी नेता Shubhendu Adhikari और मुकुल रॉय नारद स्ट्रिंग ऑपरेशन मामले में ईडी और सीबीआई की जांच के दायरे में थे, लेकिन राज्य में विधानसभा चुनाव से पहले bjp में शामिल होने के बाद इसमें कुछ भी नहीं हुआ। विपक्षी नेताओं ने खत में राज्यपाल और राज्य सरकारों के बीच हो रहे विवादों का भी जिक्र किया है। अब देखना होगा कि विपक्ष की चिंता पर PM Modi क्या एक्शन लेते हैं। dblive ki report.